Hi friends, welcome back. This is Deepak from KTPL। मैं आपका स्वागत करता हूं हमारे YouTube channel पे। तो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं हमारा चैनल, देख रहे हैं आप सामने दिख रहा है और इसमें कई सारी वीडियोस डली हुई है tally के रिगार्डिंग, आप चेक कर सकते हैं। और अभी सब्सक्राइब कर दीजिए हमारे चैनल को ताकि आपको नए अपडेट्स भी मिलते रहें रिगार्डिंग tally के जो वीडियोस हम डाल रहे हैं उसके नए अपडेट्स भी मिलते रहें। तो इसमें काफ़ी सारी वीडियोस डली हुई है, आप यहाँ पर जा कर के चेक कर सकते हैं और सीख सकते हैं नई चीज़ें। और प्लेलिस्ट भी बनी हुई है, आप प्लेलिस्ट पे भी जा कर के देख सकते हैं। यूट्यूब के शॉर्ट्स भी डले हुए हैं इसमें कई सारे जो शॉर्टकट्स रहते हैं, मतलब एक मिनट में आपको काफ़ी सारी चीज़ें सिखाई जाएगी। तो आप चेक कर सकते हैं आकर के इस चैनल को और अभी सब्सक्राइब कर दीजिए। जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया है अभी जा कर के सब्सक्राइब कर दीजिए। चलिए ठीक है, thank you. तो आज जो आपको बताया जाएगा वीडियो के अंदर, GST return आप जब फाइल करते हैं तो उसमें एक एरर आपके पास में ज़रूर आती होगी, जो है मिसमैच एरर। मिसमैच आती होगी आपको, और वो मिसमैच है हमारी प्लेस ऑफ सप्लाई मिसमैच। जैसे अभी आप स्क्रीन पे देख रहे होंगे वो आपके सामने दिख रहा होगा। तो वो एरर क्यों आ रही है और उसका सॉल्यूशन है कहाँ पर, एग्जैक्ट में वो सॉल्यूशन कहाँ पर मिलेगा हमारे को, तो इस वीडियो में आपको वो चीज़ सीखने को मिलेगी। तो जुड़े रहिए हमारे साथ में इस वीडियो में बिल्कुल एंड तक, ताकि आपको ये चीज़ें समझ में आए और आप अप्लाई कर सकें। और ये वीडियो उन लोगों के लिए काम का है जो GST return file करते हैं और उनके सामने ये प्रॉब्लम आती ही होगी। मिसमैच की प्रॉब्लम हर एक के सामने आती है जो भी GST return file करते हैं। तो जुड़े रहिए एंड तक, thank you. चलिए मिलते हैं वीडियो में। ओके, हाय दोस्तों, तो आपका स्वागत है। तो अभी जैसे हम एक एंट्री कर रहे हैं, मैंने ये लेजर बना रखा है कैश का और मैं सेल्स की एंट्री कर रहा हूँ। मैंने कैश में कुछ सेल किया है और यहाँ पर मैंने स्टेट दे दिया राजस्थान, GST registration type मैंने अनरजिस्टर्ड दे दिया। उसके बाद में मैंने सेल्स का लेजर बना रखा है, सेल्स टैक्सेबल मैंने दे दिया। और यहाँ पर हम गए, आइटम सेलेक्ट किया हमने और हमने क्वांटिटी दे दी उसकी आइटम की, हमने रेट दे दिया और इस पर GST हमने 18% दे रखा है। जैसे हम चाहें तो इसको ऑल्टर करके देख सकते हैं, एक बार मैं आपको बता देता हूँ। कंट्रोल एंटर मैंने प्रेस किया तो ये ऑल्टर हो गया, इसका ओपन हो गया। ये मैंने आइटम क्रिएट कर रखा है, GST applicable कर रखा है इसका। और यहाँ से हम इसका चेक करते हैं। इधर मैंने ये HSN code दिया हुआ है, अपने हिसाब से अभी दे दिया। आप का जो एग्जैक्ट है वो आप दे सकते हैं यहाँ पे HSN code, description और इसका टैक्स दे रखा है 18%, ठीक है। तो अब हम आ जाते हैं, तो हमने क्रिएट कर ही रखा था, ये मैंने आपको दिखाने के लिए, आपको भाई आप कंफ्यूज ना हो इसलिए मैंने आपको बता दिया कि इस तरीके से ऐसे ही CGST, मैंने SGST ये दो लेजर बना रखे थे और ये टैक्स अपने आप कैलकुलेट हो गया। अब हम एंटर कर रहे हैं, एंटर कर रहे हैं, एंटर कर रहे हैं।
तो हम देखते हैं कि हमारे सामने एक वार्निंग आ रही है, mismatch in the nature of transaction and place of supply. तो अब ये हमारे सामने क्यों प्रॉब्लम आ गई, मीन्स ये एरर क्यों आ रही है और इस एरर का मतलब क्या है। इस एरर का मतलब ये है कि आपने जो एंट्री करी है उसमें आपने जो प्लेस ऑफ सप्लाई दिया है वो आपने सही नहीं दिया, मतलब आपका स्टेट का प्रॉब्लम है इसके अंदर। स्टेट जो आपने सेलेक्ट किया था वहाँ पे राजस्थान, तो हम अगर इसको सेव कर देंगे, एंटर कर देंगे तो ये हमारा एंटर हो जाएगा, बट जो एरर है वो सॉल्व नहीं हुई है। क्यों नहीं हुई है? क्योंकि जब आप इसको डिस्प्ले में रिपोर्ट्स में जाएंगे, GST reports में जब आप जाएंगे और यहाँ पर आप GSTR1 में जाएंगे तो आपके सामने ये एरर दिखा रहा है, यहाँ पे करेक्शन नीडेड दिखा रहा है, क्योंकि अगर आप रिटर्न फाइल कर रहे हैं GST का और ये करेक्शंस अगर आपने किए नहीं तो आपकी वो एंट्री GST के फॉर्म के अंदर या GST report में इंक्लूड नहीं होगी, तो आपको उसको करेक्ट करना पड़ेगा। हम दोनों एंट्रीज को ओपन करते हैं, दोनों में ही सेम एरर आ रही है, mismatch in nature of transaction and place of supply parties country. तो हमने तो एंट्री करी है, एक तो राम नाम से हमारी एंट्री करी हुई है, मतलब एक हमने माल बेच रखा है एक राम को, और दूसरी हमारी एंट्री है कैश में। ये दोनों एंट्रीज हैं। अब दोनों एंट्रीज में प्रॉब्लम क्या है हमें समझ में नहीं आ रहा है, क्योंकि हमने यहाँ पर स्टेट दिया हुआ है राजस्थान, प्लेस ऑफ सप्लाई भी हमने राजस्थान दे रखा है, तो कहीं पर कोई प्रॉब्लम दिख तो रही नहीं है यहाँ पर कि कोई प्रॉब्लम यहाँ दिख रही हो। तो प्रॉब्लम है कहाँ पे एक्चुअल में? प्रॉब्लम एक्चुअल में जो है वो है हमारे जब हमने GST का फीचर ऑन किया था तो हो सकता है हमने वहाँ पर स्टेट सेलेक्ट ही नहीं किया हो, इसीलिए ये प्रॉब्लम हमारे सामने आ रही है। तो इसका सॉल्यूशन हमें यहाँ नहीं मिलेगा। अगर हम यहाँ सॉल्यूशन ढूंढेंगे GSTR1 में तो हमें सॉल्यूशन यहाँ नहीं मिलेगा। इसका सॉल्यूशन जो मिलेगा हमें, हम फीचर्स में वापस जाते हैं, F11 press कर सकते हैं या फिर यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। ये हमारे पास में फीचर सामने आ रहा है, enable GST goods and service tax. और यहाँ पर आप देखिए तो जो मैंने आपको कहा था वही प्रॉब्लम है। यहाँ पर आपने ये सेलेक्ट नहीं कर रखा है, या हो सकता है आपने सेलेक्ट भी किया हो पर हट गया हो, तो आप अपने GST मतलब अपने tally में जा करके ये एरर को इस तरीके से सॉल्व कर सकते हैं। इसको मैंने सेव किया और कंट्रोल ए किया, फिर मैंने वापस कंट्रोल ए किया। अब आप आइए GSTR1 में, तो आप देखिए आपकी वो जो एरर थी वो सॉल्व हो चुकी है। तो इस तरीके से आप इस प्रॉब्लम का, इस एरर का, GST error का आप सॉल्यूशन निकाल सकते हैं। ठीक है, चलिए जुड़े रहिए हमारे साथ में।
मैं आशा करता हूं आपको ये वीडियो बहुत पसंद आई होगी। तो अभी लाइक करिए इस वीडियो को और जाकर के सब्सक्राइब करिए हमारे चैनल को, ताकि आपको नए अपडेट्स मिलते रहें, वीडियो जो हम अपलोड करेंगे। और कमेंट्स करना मत भूलिए, जिससे हमें पता चले कि आपने इस वीडियो में क्या सीखा है, और कुछ क्वेरी है तो वो भी आप कमेंट्स में बता सकते हैं। और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर के हमारे प्रीवियस जो वीडियोस हैं उनके लिंक चेक कर सकते हैं और वीडियोस चेक कर सकते हैं। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.